अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं आपको जो आपके इस्लामियात के मोस्ट इंपॉर्टेंट शॉर्ट और लॉन्ग क्वेश्चंस हैं उनके बारे में बताऊंगी कि आपके पूरी बुक में आपके कौन कौन से इंपॉर्टेंट शॉर्ट और लॉन्ग क्वेश्चंस हैं और इनको आपने प्रिपेयर करना है ताकि पेपर्स में आपके अच्छे मार्क्स आएँ। पेपर्स के अकॉर्डिंग जो भी आपके इंपॉर्टेंट होंगे, चाहे वो गवर्नमेंट स्कूल हो या प्राइवेट हो, उनमें ये क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है और इंशाल्लाह इंशाल्लाह आपके पेपर्स में भी इन्हीं से रिलेटेड आएंगे, यही क्वेश्चंस आपके आएंगे इंशाल्लाह। सो let's start. इस्लामियात की बुक है आपकी Class 6 की और बुक्स में आपको one by one chapter wise जो है मैं वो आपको बताती जाऊंगी कि आपकी इनमें क्या क्या चीज़ इंपॉर्टेंट है। जैसे कि यहाँ पे हमारे पास बाब अव्वल आ जाता है कुरान मजीद और हदीस नबवी। कुरान मजीद और हदीस नबी में हमारे पास सबसे पहले तर्जमातुल कुरान आ जाता है, जो कि हमारे पास नाजरा पोर्शन होता है। मोस्टली स्कूल्स में नाजरा पोर्शन अलग से मतलब दिन में रखा जाता है, मतलब एक अलग सेपरेट दिन होता है, वहाँ पे सब बच्चों का नाजरा लिया जाता है और मतलब उनमें ये आयात वगैरह आपकी आ सकती हैं जो कि इम्पोर्टेंट हैं। उसके अलावा अक्सर ऐसे भी होता है कि इस्लामियात के पेपर के साथ ही आपका नाजरा का भी पेपर होता है। सो सूरत ज़िल्ज़ाल, सूरत आदियात, उसके अलावा सूरत कारिया एंड सूरत तकासुर और सूरत अस्र, ये हमारे पास जो सूरतें हैं ये आपकी मोस्ट इंपॉर्टेंट सूरतें हैं। मोस्टली ये जो नाजरा में आपसे पूछी जाने वाली सूरतें हैं इनको लाजमी याद कीजिएगा ताकि आपके अच्छे मार्क्स नाजरा के अकॉर्डिंग आए। और वैसे भी एज ए मुस्लिम हमें ये सूरतें जो छोटी छोटी तीसवें पारे में होती हैं ये याद होनी चाहिए चंद एक सूरतें। नेक्स्ट हमारे पास आ गया हिफ्ज़ तर्जमा। हिफ्ज़ तर्जमा में आपकी मुख्तलिफ यहाँ पे दुआएं दी गई हैं, जैसे हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की दुआ, उसके अलावा रहमत और हिदायत के हसूल की दुआ, उसके अलावा यहाँ पर हमारे पास कलमे कलमा तैयब, दूसरा कलमा, तीसरा कलमा, उसके अलावा चौथा कलमा और पांचवा और सिक्स कलमा। ये हमारे पास छः के छः कलमे यहाँ पे गिवन है। ये भी आपके नाज़े के अकॉर्डिंग इंपॉर्टेंट है। कलमे का जो तर्जमा सा लिखा हुआ है, हो सकता है कि कुछ स्कूल्स में यहाँ पे तर्जमे की तैयारी करवाई जाए, कुछ में नहीं करवाई जाती। वैसे जो है अरबी के अकॉर्डिंग जो इसकी दो दुआएं दी गई हैं वो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट हमारे पास आ गया हदीस नबी। हदीस नबी भी ज़्यादातर आपका आ, क्या कहते हैं नाज़े के पेपर में आपको गिवन होता है। हदीस हदीस के बारे में पूछा जाता है कि इस चीज़ के मुतल्लिक क्या है हदीस थी, तो उनके बारे में पूछा जाता है। ये भी आपका नाज़िया में आता है। नेक्स्ट हमारे पास आ गया दुआएं। ये भी आपका नाज़िया पोर्शन है जिसमें डिफरेंट दुआएं हैं, जिसमें हमारे पास मरीज़ की इयादत की दुआ, मर्ज़ के बचने की दुआ, सुबह शाम की दुआ, उसके अलावा अस्माए हुस्ना, ये भी आपके इंपॉर्टेंट हैं, ये भी नाज़िर में के अकॉर्डिंग इंपॉर्टेंट है आपकी। नेक्स्ट हमारे पास बाब दो में आ गया, जिसमें हमारे पास जिसका नाम है मानियात इबादत, जिसमें फर्स्ट चैप्टर है हमारे पास तौहीद की अहमियत और असरात।
इस स्टूडेंट्स आपको ये कहूँगी कि साथ साथ इनकी रीडिंग्स करते जाया करें, मतलब जैसे ही आपके क्लास सेशन स्टार्ट होता है तो रीडिंग लाजमी चैप्टर की किया करें, क्योंकि रीडिंग जब आप करते हैं या बच्चे को रीडिंग की समझ आती है तो इससे शॉर्ट क्वेश्चंस, काफ़ी ऐसे शॉर्ट क्वेश्चन, उसके अलावा mcqs या फिलअप्स होती हैं जो कि बच्चे को मतलब वो खुद ब खुद सोल्व कर लेता है, उसको ज़रूरत नहीं पड़ती कि कोई उसे गाइड करे या कोई और उसे बताए। सो, अगर आपने रीडिंग की हो इन चैप्टर्स की तो ये mcqs और उसके अलावा फिलिंग द ब्लैंक्स जो हैं ये आपके ऑटोमेटिकली आपको आती होंगी, सोल्व हो जाएंगी। नेक्स्ट हमारे पास आ गए इंपॉर्टेंट है शॉर्ट क्वेश्चन। शॉर्ट क्वेश्चन जो आपके इनमें इंपॉर्टेंट है फर्स्ट चैप्टर में, उसमें आपका आ गया दाल वाला अकीदा तौहीद के बारे में एक हदीस का तर्जमा, उसके अलावा कुरान मजीद की सबसे ज़्यादा वर्क्स, सबसे ज़्यादा जो रोज़ किस अकीदे पर ज़ोर किस अकीदे पर दिया गया है, उसके अलावा अल्लाह ताला पर ईमान से क्या मुराद है। नेक्स्ट हमारे पास आगे long question answers. Long question में आपका जो है अमली ज़िंदगी पर अकीदा तौहीद के असरात तहरीर करें, ये आपका इंपॉर्टेंट लॉन्ग क्वेश्चन है। नेक्स्ट हमारे पास सेकंड चैप्टर आ गया नबूवत और रसालत। नबूवत और रसालत, इसका भी अगर आप रीडिंग अगर आपने की हो तो आपके लिए mcqs और फिलिंग द ब्लैंक्स हैं वो ईजी हो जाएंगी। इसमें जो आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट शॉर्ट क्वेश्चंस हैं वो हैं रसालत से क्या मुराद है, ये आपका पेपर में आ सकता है। उसके अलावा हौज़ कौसर और ख़त्म नबूवत के बारे में एक कुरानी आयात, ये आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट शॉर्ट क्वेश्चंस हैं जो कि पेपर्स में आ सकते हैं। नेक्स्ट हमारे पास लॉन्ग क्वेश्चन आ गए। लॉन्ग क्वेश्चन का जो आपका सबसे ज़्यादा लॉन्ग इंपॉर्टेंट लॉन्ग क्वेश्चन है वो है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खसूसियात बयान करें, और इंशाल्लाह इन्हीं में से आपके पेपर्स में से आएगा। नेक्स्ट हमारे पास आ गया इस्लाम में इबादत का जामिया तसव्वुर, और इसमें आपका जो वो सेम वही आ गया mcqs फिलिंग द ब्लैंक्स का सेम वही पोर्शन। नेक्स्ट हमारे पास आ गया इसमें इस चैप्टर के अंदर जो आपके शॉर्ट क्वेश्चन हैं इंपॉर्टेंट वाले वो हैं एहसान से क्या मुराद है, फ़र्ज़ सुन्नत और नफल में क्या फ़र्क है, इबादत की अहमियत पर एक कुरानी आयात लिखें। उसके अलावा जो लॉन्ग आपका इंपॉर्टेंट है वो है इबादत में हालात एहसान से क्या मुराद है, एहसान इखलास और खुशू ख़ुज़ू के वजाहत करें। नेक्स्ट हमारे पास आ गया तहारत और पाकीज़गी। तहारत और पाकीज़गी में आपके जो शॉर्ट क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हैं वो हैं तहारत और पाकीज़गी के बारे में इस्लामी तालीमात से क्या मुराद है, तहारत पाकीज़गी के बारे में एक आयत मुबारक का तर्जमा तहरीर करें, और कूड़ा करकट को ठिकाने लगाने से क्या मुराद है, ये आपके आगे। नेक्स्ट हमारे पास आ गया इसके लॉन्ग क्वेश्चन। लॉन्ग क्वेश्चन में जो इंपॉर्टेंट लॉन्ग क्वेश्चन है वो हमारे पास आ गया फर्स्ट वाला, इस्लामी तालीमात की रोशनी में सफाई सुथराई पर अहमियत नोट लिखें। नेक्स्ट हमारे पास चैप्टर है नमाज की फ़र्ज़ियत और अहमियत। इसमें जो आपके इंपॉर्टेंट शॉर्ट क्वेश्चंस हैं नमाज के, के हवाले से, उसमें नमाज के दो फ़ायदे लिखें, नमाज की फजीलत पर एक हदीस और एक आयत भी आ सकती है। उसके अलावा क़यामत के दिन सबसे पहले किस अमल का हिसाब होगा। नेक्स्ट हमारे पास जो इसमें लॉन्ग इंपॉर्टेंट आपके हैं वो है फर्स्ट वाला, नमाज की अहमियत और फजीलत बयान करें, ये आपका इंपॉर्टेंट लॉन्ग में आ सकता है। उसके अलावा हमारे पास आ गया नेक्स्ट चैप्टर बाब सोम, जो कि हमारे पास है सीरत तैयबा हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जिसमें हमारे पास फर्स्ट आ गया चैप्टर आपका नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और मदनी माशरे का क़याम। इसमें आपके जो शॉर्ट क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट हैं वो हैं हमारे पास नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहला जुम्मा कहाँ अदा फरमाया? उसके अलावा मदीना मुनव्वरा में मस्जिद की तमीर क्यों ज़रूरी है और कुरान मजीद के मुताबिक किस मस्जिद की बुनियाद तकवा पर है? और तफसीली जवाब जो आपके इम्पोर्टेंट हैं उसमें है मस्जिद नबी और सफ़ा की दरसगाह का तारुफ़ और अहमियत बयान करें। उसके अलावा रियासत मदीना के क़याम और मवाख़ात की क़याम में मवाख़ात की क्या अहमियत है। नेक्स्ट हमारे पास चैप्टर आ गया रियासत मदीना का क़याम और शॉर्ट क्वेश्चन जो इसमें इम्पोर्टेंट हैं वो हैं मीसाक़ मदीना की रोशनी में बैरूनी हमले की क्या सूरत की सूरत क्या तय पाई। उसके अलावा ज़ोहर की नमाज किस रकत में तवील कबला का हुक्म नाजिल हुआ। और तफसीली जवाब बाद में जो इसका इम्पोर्टेंट वाला है वो है मीसाक़ मदीना के दो दफ़ात बयान करें। नेक्स्ट हमारे पास चैप्टर जो है वो है रियासत मदीना का इस्तेहकाम, जिसमें जहाद ग़ज़वा बदर आ जाता है और इसमें आपके जो इम्पोर्टेंट शॉर्ट क्वेश्चन हैं वो हैं ग़ज़वा बदर में मुसलमानों के पास कितने ऊँट और घोड़े थे। उसके अलावा ग़ज़वा बदर के नताइज में से कौन से कोई से दो लिखें। उसके अलावा ग़ज़वा बदर में कैदियों के साथ क्या सलूक किया जाता था और ग़ज़वा बदर पर तफसीली नोट लिखें। ये हमारे पास लॉन्ग क्वेश्चन है जो कि आपका इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट हमारे पास ग़ज़वा उहद आ गया। ग़ज़वा उहद में जो आपके शॉर्ट क्वेश्चन हैं इंपॉर्टेंट वाले वो हैं ग़ज़वा उहद में ख़वातीन की क्या खिदमत थी की और ग़ज़वा उहद में मुनाफिकीन का क्या किरदार था। ये आपके इंपॉर्टेंट शॉर्ट क्वेश्चन हैं। और अगर लॉन्ग देखे जाएँ तो लॉन्ग के अंदर ग़ज़वा उहद के वाक़यात और नताइज पर रोशनी करें, ये आपका लॉन्ग क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट हमारे पास चैप्टर है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत और इताअत। इसमें जो आपके शॉर्ट क्वेश्चंस आ जाते हैं इंपॉर्टेंट वाले वो आते हैं अतात रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में एक आयत का तर्जमा और इसमें आयत और हदीस, ये ज़रूरी है कि आप दोनों चीज़ें याद कर लें कि आयत कौन सी है और हदीस कौन सी है। और मोस्टली स्टूडेंट्स इसमें कंफ्यूज हो जाते हैं कि आयत और हदीस में क्या फ़र्क है। आयत जो है वो कुरान पाक के रूह से ली जाती है, मतलब कुरान पाक में किसी आयत का तर्जमा और किसी सूरत से ली जाती है आयत, जबकि हदीस जो है ये हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया होता है। हदीस भी आपकी कौली और फ़ेली दो तरह से हो सकती हैं। नेक्स्ट हमारे पास जो शॉर्ट आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आ गया वो आ गया सहाबा कराम की अजीम मुकाम और मर्तबा की सबसे बड़ी वजह क्या थी। और लॉन्ग जो आपका इस चैप्टर में इंपॉर्टेंट है वो है अतात रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से क्या मुराद है, तफसीली नोट लिखें। नेक्स्ट हमारे पास चैप्टर है हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बच्चों के साथ हुस्न सलूक और इस चैप्टर में आपके जो शॉर्ट क्वेश्चन आंसर्स इंपॉर्टेंट हैं वो हैं आपके नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अब्दुल्ला बिन जाफ़र से किस तरह शफ़क़त फरमाते थे। उसके अलावा हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की साहबजादियों में से किसी दो के नाम तहरीर करें। और लॉन्ग जो आपके इम्पोर्टेंट वाले हैं वो हैं हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी बेटियों से किस तरह मोहब्बत का इजहार फरमाते थे।
नेक्स्ट हमारे पास चैप्टर आ गया हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इफ़ाए अहद, और इस चैप्टर में आपका जो मोस्ट इंपॉर्टेंट आपके शॉर्ट क्वेश्चन आंसर्स हैं वो हैं आपके वादा पूरा करने की अहमियत पर अहदीस और आयात, ये दो चीज़ें आपकी आ सकती हैं, और मुनाफिक की तीन निशानियाँ। उसके अलावा जो आपका इंपॉर्टेंट लॉन्ग क्वेश्चन है वो है इफ़ाए अहद के मायने और अहमियत पर रोशनी डालें। इसी तरह नेक्स्ट हमारे पास चैप्टर है बाब चहारम इखलाक व आदाब, जिसमें हमारे पास मुशावरत की अहमियत, ये आपका फर्स्ट चैप्टर है। और इसमें आपकी जो इम्पोर्टेंट आपके शॉर्ट क्वेश्चन आ जाते हैं वो है मुशावरत की अहमियत पर एक हदीस और आयत भी आपकी आ सकती है। उसके अलावा मशवरा किससे करना चाहिए। और इसी में आपका जो लॉन्ग क्वेश्चन है आपका इंपॉर्टेंट वाला वो है कुरान और सुन्नत की रोशनी में मुशावरत की अहमियत बयान करें। नेक्स्ट हमारे पास है सब्र तहम्मुल। सब्र तहम्मुल में जो आपका इंपॉर्टेंट वाला क्वेश्चन है वो है सब्र तहम्मुल के लग़वी मायनी और तमाम अंबिया कराम अलैहिस्सलाम में सबसे ज़्यादा तकालीफ किसे पहुंचाई गई। ये आपका इंपॉर्टेंट वाला शॉर्ट क्वेश्चन है। और उसके अलावा जो लॉन्ग क्वेश्चन अगर देखे जाएँ तो सब्र के फ़ायदे और बेसब्री के नुकसानात बयान करें, ये आपका लॉन्ग क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है और इंशाल्लाह पेपर्स में आपके यही आएंगे। नेक्स्ट हमारे पास आ गया चैप्टर जो कि है इस्लामी आदाब ज़िंदगी, जिसमें हमारे पास जो आपके शॉर्ट क्वेश्चन आंसर्स आ जाते हैं वो है हमारे पास क्वेश्चन नंबर टू, रास्तों के हक के बारे में एक हदीस लिखें। उसके अलावा हदीस नबी के मुताबिक ईमान कितने शोबे हैं ईमान के। और इसी चैप्टर का जो लॉन्ग क्वेश्चन है वो है इस्लामी तालीमात में रास्तों के बारे में क्या हदायत दी गई है। नेक्स्ट हमारे पास चैप्टर है बुरी आदात से इज्तिनाब। बुरी आदात से इज्तिनाब में आपके जो शॉर्ट क्वेश्चन आंसर्स हैं वो आपके गज़ब से क्या मुराद है, चोरी करने के क्या उससे नुकसानात लगता किसे कहते हैं। और जो लॉन्ग आपका आ गया वो है चोरी करने और धोखा देने के तदारुक के हवाले से कुरान और सुन्नत की तालीमात बयान करें। नेक्स्ट हमारे पास बाब पंजम आ गया जो कि है हुस्न मामलात और माशरत, जिसमें हमारे पास फर्स्ट चैप्टर आ गया वो है हकूक़ुल इबाद। और हकूक़ुल इबाद में जो आपके शॉर्ट क्वेश्चन आंसर्स इंपॉर्टेंट हैं वो है माँ बाप के दो हकूक़ बयान करें, रिश्तेदारों को सदका देने का कितना सवाब है, और माँ बाप के हकूक़ के बारे में एक हदीस मुबारक तहरीर करें। और इसमें आपका जो लॉन्ग क्वेश्चन आंसर वो सबसे इंपॉर्टेंट वाला है वो है माँ बाप के हकूक़ बयान करें। इसी तरह नेक्स्ट हमारे पास चैप्टर आ गया अदल इंसाफ। अदल इंसाफ एहसान हमारे पास इसमें जो आपके शॉर्ट इंपॉर्टेंट आगे हैं वो हैं बनी इसराइल क्यों तबाह हुआ, और उसके अलावा अदल की अहमियत पर एक आयत और हदीस भी आपकी आ सकती है। उसके अलावा जो आपका लॉन्ग क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है वो है अदल एहसान का मफहूम और इसकी अहमियत पर नोट लिखें। और नेक्स्ट हमारे पास चैप्टर है इस्लाम में रफ़ाए आमा की अहमियत। इस्लाम में रफ़ाए आमा की अहमियत जो है इसमें आपके शॉर्ट क्वेश्चन आंसर्स वो आपका क्वेश्चन नंबर थ्री ये आपका इंपॉर्टेंट है, और क्वेश्चन नंबर फोर ये आपका इंपॉर्टेंट है जो कि है रफ़ाए आमा में एक हदीस का मुबारक का तर्जमा और हज़रत उमर रज़ी तआला अन्हा के हवाले से रफ़ाए आमा की मिसाल दें। और इसमें जो आपका लॉन्ग क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है वो है इस्लामी तालीमात में रफ़ाए आमा की अहमियत पर नोट लिखें। नेक्स्ट हमारे पास बाब शिशम आ गया जो कि हदायत के चश्मे और मशाहीर इस्लाम, जिसमें उम्महातुल मोमिनीन, उम्महातुल मोमिनीन में सबसे हमारे पास सब पहले आ गया हज़रत खदीजा और हज़रत आयशा के बारे में। और इस चैप्टर में आपके जो शॉर्ट क्वेश्चन आंसर्स हैं वो इंपॉर्टेंट है। हज़रत खदीजा की एक फजीलत बयान करें और उसके अलावा हज़रत आयशा कब वफ़ात पाई और सखाफत हज़रत सूद रज़ी तआला अन्हा की सखावत का एक वाक़या लिखें। और नेक्स्ट हमारे पास इसमें जो इम्पोर्टेंट आ गया वो है दस नबी को आमुल हज़न क्यों कहा जाता है, ये डिफाइन करें। ये आपके शॉर्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे। नेक्स्ट हमारे पास जो तफसीली लॉन्ग क्वेश्चन हैं उनमें इंपॉर्टेंट वाले हैं हज़रत आयशा की तख्सियत पर, शख्सियत पर और हज़रत खदीजा, इन दोनों की शख्सियत पर नोट लिखें, ये आपका इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट हमारे पास चैप्टर है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की औलाद मुबारक, इनके बारे में आप डिफ़ाइन करेंगे। अगर आपने ये चैप्टर की रीडिंग की हो तो ये बहुत अच्छा चैप्टर है, मतलब मज़े का है। इसमें उनकी जो औलाद है उनके बारे में डिफ़ाइन किया गया है। सो इसमें जो आपके शॉर्ट क्वेश्चन आंसर्स इंपॉर्टेंट वाले हैं वो हैं हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की चार साहबजादी और वालदा माजदा का नाम लिखें। उसके अलावा हज़रत सैयदा फ़ातिमा ज़हरा कब पैदा हुई, ये आपका इंपॉर्टेंट है। हज़रत उस्मान रज़ी तआला अन्हा को ज़ुर्रुनूरैन क्यों कहा जाता है, ये भी आपका इंपॉर्टेंट है। तफसीली इसमें एक ही है जिसमें आपका बताया गया कि औलाद अतहार का तारुफ तहरीर करें और ये मोस्टली कम ही आता है, थर्टी परसेंट चांसेस है कि ये आपका पेपर में आ सकता है। खातून जन्नत हज़रत सैयदा तो फ़ातिमा तो ज़ोहरा, इनका डिटेल्स के साथ हम रीड करेंगे। और इसमें आपका जो इम्पोर्टेंट शॉर्ट क्वेश्चन है वो है हमारे पास रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत सैयदा सैयदा फ़ातिमा तो ज़ोहरा को क्या खुशखबरी दी। उसके अलावा हज़रत सैयदा फ़ातिमा तो ज़ोहरा का मुख्तसर तारुफ लिखें, ये आपके इंपॉर्टेंट शॉर्ट क्वेश्चन में है। और लॉन्ग जो आपका इंपॉर्टेंट वाला है वो है घरेलू ज़िंदगी पर नोट लिखें, ये आपका इंपॉर्टेंट लॉन्ग है। नेक्स्ट हमारे पास चैप्टर आ गया सहाबा कराम रज़ी तआला अन्हा, इसमें आपके जो शॉर्ट क्वेश्चन आंसर्स इंपॉर्टेंट हैं वो हैं, उसमें हमारे पास क्वेश्चन नंबर टू आ गया फ़तेह मक्का के मौके पर हज़रत ज़ुबैर बिन अवाम को क्या एज़ाज़ हासिल हुआ और हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ रज़ी तआला अन्हा की एक खसूसियत बयान करें। और उसके अलावा लॉन्ग क्वेश्चन हमारे पास आ गए जिसमें आ गया हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ का तारुफ और उसके अलावा हज़रत अबू उबैदा बिन रहा जरा का तारुफ तहरीर करें। ये हमारे पास इंपॉर्टेंट लॉन्ग है। नेक्स्ट हमारे पास जो चैप्टर है वो है सूफिया कराम। सूफिया कराम में आपका जो long question short question answers important वाले हैं वो है क्वेश्चन नंबर टू जो कि है हज़रत अब्दुल्ला शाह गाज़ी का मज़ार कहाँ है और उसके अलावा हज़रत जुनैद बगदादी को अल्लाह ताला ने किस मुकाम से नवाजा। और लॉन्ग जो है वो हमारे पास आ सकता है आपके पेपर में, जैसे वैसे कि यहाँ पे तीन शख्सियत पर लिखा हुआ है जुनैद बगदादी और हसन बसरी और बायज़ीद, तो इनमें से जो आपका इम्पोर्टेंट वाला है वो बायज़ीद और उसके अलावा जुनैद बगदादी, इन दोनों में से आपका कोई सा भी एक आपका नोट लिखने पर आ सकता है। उसके अलावा नेक्स्ट हमारे पास चैप्टर है उलमाए मुफक्किरीन। उलमाए मुफक्किरीन में आपका जो इंपॉर्टेंट शॉर्ट क्वेश्चन आंसर्स हैं वो हमारे पास हैं क्वेश्चन नंबर टू हज़रत इमाम जाफ़र सादिक का द, के दादा का नाम लिखें। उसके अलावा हज़रत इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह की क्या ख्वाहिश थी। और जो लॉन्ग में आ जाते हैं वो हमारे पास तीन, जैसे कि हमारे पास प्रीवियस चैप्टर में थ्री गिवन थे, इसी तरह यहाँ पे भी हज़रत इमाम जाफ़र, इमाम हुनैफ़ा और इमाम मालिक। तो आपका जो इम्पोर्टेंट वाला है वो है हज़रत इमाम हुनैफ़ा, अबू हुनैफ़ा, और उसके अलावा जो आपका इमाम मालिक के बारे में भी आ सकता है लॉन्ग क्वेश्चन। नेक्स्ट हमारे पास जो चैप्टर है वो है फ़ातहीन हज़रत खालिद बिन वलीद। और इस चैप्टर में आपके जो इंपॉर्टेंट शॉर्ट क्वेश्चंस हैं वो है क्वेश्चन नंबर टू हज़रत खालिद बिन वलीद के इस कबूल इस्लाम के मौके पर रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फ़रमाया और हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ी तआला अन्हु कब वफ़ात पाई और कहाँ वफ़ात पाई। और इसमें जो लॉन्ग वाला क्वेश्चन है उनके कारनामों पर रोशनी डालें, ये लॉन्ग क्वेश्चन आपका इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट हमारे पास है बाब हफ्तम, जिसमें हमारे पास इस्लामी तालीमात के असर और हाजिर के तकाज़े। इसमें आपके जो इंपॉर्टेंट शॉर्ट क्वेश्चन आंसर्स हैं वो हैं हमारे पास क्वेश्चन नंबर थ्री, जिसमें सफाई सुथराई के बारे में एक हदीस और आयत भी आ सकती है। उसके अलावा हमारे पास लॉन्ग क्वेश्चन जो आपका इंपॉर्टेंट वाला है वो है शजरकारी के बारे में हमारे दीन में क्या तलकीन की गई। नेक्स्ट हमारे पास चैप्टर है जानवरों की अहमियत और इनके हकूक़ बयान करें। इसमें आपका जो इंपॉर्टेंट वाला शॉर्ट क्वेश्चन है वो है हमारे पास क्वेश्चन नंबर टू, परिंदे की परेशानी देखकर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया। और क्वेश्चन नंबर थ्री, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चींटियों के बिल में आग लगाने वालों से क्या फरमाया। और जो लॉन्ग आपका इंपॉर्टेंट है वो है सीरत तैयबा में जानवरों के साथ हुस्न सलूक के वाक़यात तहरीर करें। सो स्टूडेंट्स, ये थे आपके सिक्स क्लास के इस्लामियात के लॉन्ग और शॉर्ट क्वेश्चन आंसर्स जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है पूरी बुक के हवाले से। और आपका कोई भी स्कूल हो, चाहे गवर्नमेंट या प्राइवेट, उम्मीद है कि आपका पेपर इन्हीं मतलब क्वेश्चन आंसर में जो आपके मोस्ट इंपॉर्टेंट पेपर्स हैं इन्हीं में से आएंगे। और अगर आपने इसका पैटर्न देखना हो तो आपको यहाँ पे गिवन होगा, बाकी वीडियोस में भी गिवन होगा कि किस तरह से पेपर आपका आ सकता है। उसके अलावा mcqs और फिलिंग द ब्लैंक्स जो हैं वो लाजमी याद कीजिएगा। आपके mcqs और फिलिंग द ब्लैंक्स इसमें भी मार्क्स डिवीजन होती है, तो अगर ये आप अच्छे से याद करते हैं तो कम अज़ कम ट्वेंटी मार्क्स जो हैं आप mcqs फिलिंग द ब्लैंक्स या फिफ्टीन एटलीस्ट मार्क्स आप गेन कर सकते हैं अगर आपको अच्छे से याद हो। So best of luck for your papers. उम्मीद है कि आपके तमाम पेपर्स अच्छे होंगे। फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।